नमस्कार, Divine Healing चैनल की Hindi Audio book सीरीज़ में आपका स्वागत है। बहुत सारी कमेंट्स के बाद, बहुत सारी रिक्वेस्ट के बाद आज फिर आपके लिए मैं थर्ड पार्ट seth wisdom का रिकॉर्ड करने जा रही हूँ दोस्तों। और इस पार्ट को रिकॉर्ड करते हुए मैं सच में बहुत खुश हूँ कि seth wisdom को, सेठ मास्टर की टीचिंग्स को इतना पसंद किया जा रहा है। seth wisdom को समझना आसान नहीं है दोस्तों। जो लोग ओल्ड एनर्जी से नई वाइब्रेशन में इंटर करना चाहते हैं, जो अपनी पुरानी स्थिति से निकलकर नई चीज़ों को क्रिएट करना चाहते हैं, वो seth wisdom को समझ पाते हैं दोस्तों। और कहीं ना कहीं आप हैं वो जिस तक ये वीडियो पहुंचा है। आपने इसे अट्रैक्ट किया है दोस्तों, इस वीडियो को अपनी ओर अट्रैक्ट किया है कि आपको ओल्ड एनर्जी से निकलकर एक न्यू क्रिएशन की तरफ पहुंचना है, इसलिए ये seth wisdom आप तक आया है दोस्तों। तो मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ आप सभी की कि आप seth wisdom को पसंद कर रहे हैं। और जब आप कमेंट्स करते हैं और मुझे बताते हैं कि आप थर्ड पार्ट बनाइए, आप, आप जब अच्छी अच्छी कमेंट्स करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, मुझे एप्रिसिएशन मिलता है, मुझे इंस्पिरेशन मिलता है आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी जानकारी लेकर आने का। और एक चीज़ कहना चाहूँगी, जब आप कमेंट करते हैं तो कहीं ना कहीं ये मैसेज यूनिवर्स तक पहुँच रहा होता है दोस्तों, आपके ज़रिए। अगर आप किसी को अप्रिशिएट करते हैं तो आप बता रहे होते हैं यूनिवर्स को कि आपको ऐसी चीज़ें पसंद है, आपको इस एनर्जी की चीज़ें पसंद है, इस वाइब्रेशन की चीज़ें पसंद है, आपको ऐसी जानकारियाँ पसंद है जो आपको अपनी लाइफ में इम्प्रूव करे, आगे ले जाए, जो आपको ओल्ड एनर्जी से निकाल कर एक न्यू एनर्जी में, एक क्रिएशन की एनर्जी में ले जाए। तो जब भी आप किसी भी चैनल पर जाएं, जो चीज़ें आपको अच्छी लगे, जो जानकारियाँ आपको अच्छी लगे, उस पर कमेंट ज़रूर करें दोस्तों, ताकि यूनिवर्स तक ये मैसेज पहुँचे कि आपको ऐसी जानकारियाँ और चाहिए, आप तक ये जानकारियाँ और पहुँचाई जाएं। मैं ऐसा इसलिए कह रही हूँ दोस्तों क्योंकि कहीं ना कहीं हमारा हर एक विचार, हमारी हर एक सोच कुछ ना कुछ अट्रैक्ट कर रही हैं। हम जो कहते हैं, हम जो पढ़ते हैं, हम जो लिखते हैं, कहीं ना कहीं सब कुछ जाने अनजाने में हम अट्रैक्ट कर रहे हैं। यूनिवर्स तक हमारी हर एक चीज़ पहुंच रही है।
इसलिए मैं कहती हूँ, अपने विचारों पर सबसे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है हमें। अगर हमें कुछ नया क्रिएट करना है, हमें अपनी परिस्थितियों को बदलना है, तो हमें सबसे पहले अगर किसी चीज़ पर ध्यान देना है या किसी चीज़ को बदलना है तो वो है हमारे विचार। हमारे विचार सब कुछ बदल सकते हैं दोस्तों, बस हमें तैयार होना है। तो एक बार फिर आप सबका शुक्रिया करना चाहती हूँ। चलिए अब बढ़ते हैं seth wisdom के थर्ड पार्ट की ओर। आप जो भौतिक शरीर प्राप्त करते हैं वह पृथ्वी जैसे तत्वों के परमाणु और अणुओं से बना है। यह परमाणु और अणु गतिज ऊर्जा द्वारा संचालित होते हैं। जब आप किसी व्यक्ति के बारे में गंभीरता से सोचते हैं तो विचार की तरंगें उस व्यक्ति तक पहुंचती हैं। उनका मानस यानी कि उनका मन आपके विचार तरंगों को महसूस करने में सक्षम होता है। इसे टेलीपैथी कहते हैं। अगर आप टेलीपैथी के बारे में नहीं जानते हैं तो दोस्तों यहाँ पर सेठ मास्टर ने बहुत सरल तरीके से हमें समझाया है कि जब हम किसी के बारे में बहुत तीव्रता से, एक गति से सोचते हैं, बहुत इंटेंस तरीके से हम किसी के बारे में अगर सोचते हैं, वो हमारे उस विचार को महसूस करने में सक्षम होता है। उस विचार की जो हमारी तरंगें होती हैं उसे वो सामने वाला व्यक्ति महसूस करने में सक्षम होता है और इसे ही हम टेलीपैथी कहते हैं। ये तरंगें हमारे मोबाइल से भी, मोबाइल के नेटवर्क से भी बहुत तेज़ होती हैं दोस्तों। आपने भी महसूस किया होगा कभी-कभी आप किसी फ्रेंड को, किसी अपने दोस्त को या किसी को भी याद कर रहे होते हैं और अचानक से उसका फ़ोन बज जाता है, तो ये क्या कर रहे हैं आप? ये टेलीपैथी होता है दोस्तों, जो विचारों के तरंगों से आप महसूस करते हैं। सेठ मास्टर आगे बताते हैं, ज़्यादातर लोग इसे महसूस कर सकते हैं। टेलीपैथी के माध्यम से जानवरों, पक्षियों और पौधों के साथ संवाद किया जा सकता है। टेलीपैथी का उपयोग समुद्र, पहाड़ों और भूमि के साथ संवाद करने के लिए भी किया जा सकता है। टेलीपैथी के माध्यम से मन से मन का संचार होता है। आप टेलीपैथी के माध्यम से ब्रह्मांड में हर जीवित वस्तु के साथ संवाद कर सकते हैं। पदार्थ को अपने भौतिक रूप के बजाय अपनी गतिशीलता के साथ संवाद करने में सक्षम होना चाहिए। टेलीपैथी से आप अन्य प्रजातियों के साथ संवाद कर सकते हैं और ज्ञान साझा कर सकते हैं। पहले की सभ्यताओं में मानव जाति टेलीपैथी के माध्यम से जानवरों की प्रजातियों के साथ अच्छी तरह से संवाद करती थी। जानवरों की प्रजातियों से बहुत कुछ सीखा।
यदि आप पौधों के साथ संवाद करना सीखते हैं तो, तो वह आपको कई दवाएं बता सकते हैं। प्राकृतिक उपचार के बारे में बहुत कुछ कहा जा सकता है। मन के संकायों का उपयोग करना सांस लेने जितना आसान है। आप उन्हें कुछ अभ्यास के साथ विकसित कर सकते हैं। माँ और बच्चे के बीच यह टेलीपैथी बहुत स्वाभाविक रूप से काम करती है। पृथ्वी पर सभी जीवित चीज़ें टेलीपैथी के माध्यम से संचार करती हैं। आप में से कई लोगों ने टेलीपैथी पर ध्यान दिया होगा, जो जानवरों में व्यापक है। टेलीपैथी के माध्यम से अपने पालतू कुत्ते, गाय आदि के साथ संवाद करना सीखें। यह संभव है। टेलीपैथी के माध्यम से दोस्तों हम किसी के भी साथ संपर्क बना सकते हैं। अपने घर के आसपास के पौधों से टेलीपैथी के माध्यम से बात करें। आपके घर के पालतू जानवर आपके विचार तरंगों को बहुत अच्छी तरह से महसूस करेंगे। आप इसे थोड़े अभ्यास से हासिल कर सकते हैं। मानव द्वारा उत्तेजित विचार तरंगें बहुत तेजी से यात्रा करती हैं। इस ब्रह्मांड में ऐसा कुछ भी नहीं है जो इससे तेज गति से यात्रा करता हो। मतलब आप सोच सकते हैं कि सबसे ज़्यादा तेज अगर कोई गति है तो वो गति है हमारे विचारों की। दोस्तों, विचार तरंगे प्रकाश की गति से अधिक गति से यात्रा करती हैं। इस गति की तुलना प्रकाश की गति से करना सही नहीं है। ऐसा इसलिए है क्योंकि आपका विज्ञान ज्ञान विचार तरंगों की गति की गणना करने के लिए पर्याप्त नहीं है। जिस क्षण आप अपना मन बना लेते हैं, आपके विचार तरंगों का काउंटर सेल्फ सीधे आपके मित्र पर आ जाता है। जिस क्षण आप इरादा करेंगे, आपका काउंटर सेल्फ एक अलग आकाशगंगा में, एक दुनिया में आ जाएगा। विचार तरंगों में बहुत चुंबकीय ऊर्जा होती है। होशपूर्वक यात्रा करें। आपकी तुलना में उच्च आवृत्ति और उच्च ऊर्जा के साथ उच्च दुनिया में विचार शक्ति का महान उपयोग हो जाता है। एक दूसरे के विचारों को आसानी से समझने में सक्षम होना बहुत पारदर्शिता है। एक के मन में जो विचार तरंगे हैं वह दूसरे के द्वारा आसानी से महसूस की जा सकती है। कुछ भी छुपाने वाला नहीं है। विनाशकारी प्रवृत्ति के विचार मन से नहीं निकलते। वहाँ जीव अनेक उदात्त विचारों को उत्पन्न करके बहुत ऊंचे तरीके से विकसित हो रहे हैं। किसी भी विचार या भावना को छिपाने की ज़रूरत नहीं है। जो चेतना की स्थिति और उसके परिणामों से पूरी तरह वाकिफ है, इसलिए प्रजातियों के बीच पारस्परिक योग है। प्रत्येक आत्मा दूसरी दुनिया में अपनी संभावित आत्माओं के साथ विचार साझा करके टेलीपैथी के माध्यम से विकसित होती है। जब चेतना की गतिशीलता को पूरी तरह से समझा जाता है तो विचार का विनाशकारी रूप से उपयोग नहीं किया जाता। आप नहीं जानते कि विचार की शक्ति का ठीक से उपयोग कैसे किया जाए, क्योंकि आप यांत्रिकी, मैकेनिक्स नहीं जानते हैं। मैं आपके आयाम में चैनलिंग प्रक्रिया के माध्यम से इरादा रखता हूँ। मेरी सोच का उपयोग करके अपने स्तर में कूदने में सक्षम होने की कल्पना करें। इतना ही। मैं कल्पना की शक्ति से आपकी दुनिया में आया हूँ। मैंने मेरे मानस के संकल्प के साथ मानव धरती पर कल्पना द्वारा गतिशीलता के एक सेत के साथ जैन रॉबर्ट के माध्यम से चलाया जाता है। दोस्तों, इस पूरे पैराग्राफ में या इस पूरे पार्ट में हमने बात की है टेलीपैथी की, और सेठ मास्टर ने खुद बताया है कि वो टेलीपैथी के प्रयोग से ही हमारे धरती पर संपर्क बना पाए हैं जैन रॉबर्ट से, जिन्होंने उनकी बुक्स लिखी हैं। बहुत सारी बुक्स हैं इनकी, इंग्लिश में सारी बुक्स हैं दोस्तों। ये पहला ही पार्ट आया है हिंदी में, सेठ wisdom जिसे हम कहते हैं, सेठ विज्ञान। टेलीपैथी से आप किसी से भी बहुत आसानी से संपर्क बना सकते हैं दोस्तों। इसका उपयोग मैं भी करती हूँ अपने जीवन में और आप भी कर सकते हैं। मैं अपने पौधों से बात करती हूँ टेलीपैथी के माध्यम से। मैं उनसे संपर्क बनाने की कोशिश करती हूँ टेलीपैथी के माध्यम से। आप भी अपने पेट्स के साथ संपर्क बना सकते हैं या किसी भी मनुष्य के साथ भी आप टेलीपैथी के ज़रिए संपर्क बना सकते हैं दोस्तों। बस आपके विचार की तरंगें इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए कि सामने वाले पर्सन तक पहुँचे। आप पूरी तरीके से इसमें अपनी कल्पना का उपयोग कर सकते हैं। कल्पना के ज़रिए भी ये टेलीपैथी किया जा सकता है दोस्तों। तो प्रैक्टिस करने से सब कुछ होता है, एकदम से नहीं होता। तो अगर आप चाहते हैं इस चीज़ को ट्राई करना, टेलीपैथी को यूज़ करना, तो ज़रूर करके देखिए। नए नए एक्सपीरियंस करते रहना चाहिए ताकि जीवन में आनंद आता रहे। तो मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट के साथ दोस्तों। बताइएगा आपको ये थर्ड पार्ट कैसा लगा और टेलीपैथी का यूज़ भी करके कमेंट में बताइएगा कि आपके साथ किसका संपर्क हुआ। मुझे अच्छा लगेगा। धन्यवाद।